नमस्कार विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Gyanodya Academy Hanumangarh jn के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। क्लास टेंथ की हम हिंदी कर रहे हैं और हमारा चैप्टर नंबर सेकंड चल रहा है तुलसीदास जी का राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। और इस चैप्टर में हम तीन पद्य कर चुके हैं, आज हम चौथे पद्यांश को पढ़ेंगे और उसकी सहप्रसंग व्याख्या करेंगे। देखिए, कौशिक सुनो मंद येहू बालको। देखिए यहाँ हम ही बात कर रहे हैं कि जब लक्ष्मण और परशुराम जी के बीच में संवाद चल रहा होता है तो लक्ष्मण जी को अंत, परशुराम जी को अंत में गुस्सा आ जाता है, क्रोध आ जाता है और फिर वो विश्वामित्र जी से क्या कहते हैं, कौशिक सुनो मंद येहू बालकु कुटिल काल बस निज कुल घालकु। यहाँ पर देखिए कौशिक, कौशिक किसके लिए कहा गया है ये हमें ध्यान में रखना है। यहाँ कौशिक जो कहा गया है, कौशिक कहा गया है विश्वामित्र जी को। जी हाँ, कौशिक किसे कहा गया है, कौशिक किसे कहा गया है, कौशिक कहा गया है विश्वामित्र जी को। कौशिक यहाँ पर कहा गया है। कौशिक किसे कहा गया है, विश्वामित्र जी को। यहाँ पर क्या कहा गया है, कौशिक कहा गया। कौशिक सुनहु मंद येहू बालको। मंद का मतलब यहाँ मूर्ख, कि कौशिक सुनो ये जो बालक है ये मूर्ख है। कुटिल काल बस निज कुल घालकु। काल बस का अर्थ क्या होता है, काल बस का अर्थ क्या होता है, काल बस का अर्थ होता है मौत के वश में। कालबस का मतलब क्या होता है, मौत के वश में। कौशिक सुनो मंद येहु बालकु कुटिल काल बस निज कुल घालकु। परशुराम ने कौशिक यानी विश्वामित्र से कहा कि यह बालक यानी कि जो लक्ष्मण है बड़ा ही कुबुद्धि और कुटिल है। कुटिल काल बस निज कुल घाल को, ये मंद बुद्धि है, कु क्या है ये, ये कुबुद्धि है, कुटिल है। यह काल के वश में होकर अपने कुल का घातक बन रहा है। निज कुल घाल को यानी ये अपना वध करवाना चाहता है मेरे हाथों से, और ये अपने कुल का क्या बन रहा है, घातक बन रहा है। भानुवंश राकेश कलंकु। भानुवंश, भानुवंश का मतलब होता है सूर्यवंशी। क्या मतलब है इसका, इसका मतलब है सूर्यवंश। भानुवंश का मतलब क्या है, सूर्यवंश। भानुवंश राकेश कलंकु। कलंकु का मतलब क्या है, कलंकु का मतलब क्या होता है, निपट निरंकुश अभुत बालकु। कलंकु मतलब ये कलंक लगाना चाहता है ये मेरे ऊपर, अपने परिवार को मिटाने का। देखिए ये कह रहे हैं यह सूर्यवंशी भी होते हुए, ये कह रहे हैं यह भानुवंश यानी सूर्यवंशी। राकेश का मतलब क्या है, चंद्रमा है। राकेश का मतलब क्या है, चंद्रमा है। ये सूर्यवंशी होते हुए भी चंद्रमा के कलंक के समान है। भानुबस राकेश कलंकु, ये सूर्यवंशी होते हुए भी चंद्रमा के कलंक के समान है। निपट निरंकुशु अबुधु असंकु, ये कह रहे हैं निरंकुशु का मतलब होता है उदंड। निरंकुशु का मतलब क्या है, इसका मतलब होता है उदंड।
अबुधु, अबुधु का मतलब होता है मूर्ख, ये मूर्ख है लक्ष्मण। असंकु का मतलब होता है निडर, असंकु का मतलब क्या होता है? असंकु का अर्थ होता है निडर। अब देखिए यहाँ क्या कह रहे हैं परशुराम जी, कह रहे हैं यह सभी तरह से उदंड, मूर्ख और निडर, निडर है। यानी लक्ष्मण जी के लिए कह रहा है ये उदंड है, मूर्ख है और ये निडर है। काल कवलु होई छन माही, कहो पुकारी खोरी मोहि नाही। काल कवलु, यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, होई छन, छन का मतलब होता है क्षण भर में, क्षण का मतलब क्या होता है? क्षण भर में, क्षण का मतलब क्या है? क्षण भर में। काल कवलु होई क्षण मारी, यहाँ पे देखिए कहा जाता है यह, यह अभी क्षण भर में काल का ग्रास हो जाएगा। काल कवलु मतलब काल का ग्रास बन जाएगा, क्षण भर में मैं इसको मार दूंगा। कहो पुकारी खोरी मोही नाही। अब देखिए ये क्या कह रहा है, खोरी का मतलब होता है दोष, खोरी का मतलब क्या होता है? दोष होता है। खोरी का मतलब क्या होता है? दोष होता है। तो यहाँ पे देखिए परशुराम जी क्या कह रहे हैं कि क्षण बल में काल का ग्रास हो जाएगा। कहो पुकारी, मैं ये पुकार कर कह देता हूँ, फिर मुझे कोई दोष मत देना। खोरी मोही नहीं, खोरी का मतलब दोष मत देना, यानी फिर मुझे कोई दोष मत कहना कि आपने कहा नहीं या बताया नहीं। तुम्हें हटकहूँ जो चहु उबारा, कही प्रताप बल रोशु हमारा। तुम्हें हटकहू, हटकहू का मतलब होता है रोको, हटकहू का मतलब क्या होता है? रोको। जो चहु उबारा कहीं प्रतापु, प्रतापु का मतलब क्या होता है? प्रतापु का मतलब होता है बल या शक्ति, प्रताप, बल या शक्ति। यहाँ पर देखिए परशुराम जी क्या कह रहे हैं, यहाँ पे परशुराम जी कह रहे हैं यदि तुम इसकी रक्षा करने चाहते हो, तुम्हें हटकहूँ जो चहु उबारा, यदि तुम इसकी रक्षा करना चाहते हो तो उसे हमारा प्रताप, बल और क्रोध बतलाकर रोक लो। कही प्रताप बलु रोशु हमारा, कि इस लक्ष्मण को बता दो कि परशुराम क्या चीज़ है, परशुराम का बल कितना है, प्रताप कितना है और उसका क्रोध कितना है। तब लक्ष्मण जी क्या कहते हैं, सुनिए। लक्ष्मण जी बोलते हैं, लखन कहियो मुनि सुजसु तुम्हारा। यहाँ पे लखन क्या कह रहे हैं, लक्ष्मण ने कहा कि हे मुनि, हे मुनिवर, आपका सुयस आपके अलावा और कौन वर्णन कर सकता है। सुजसु तुम्हारा, सुजसु का मतलब सुयस, आपका सुयस आपके अलावा कौन वर्णन कर सकता है। तुम ही अछत को बरने पारा, तुम ही अछत को मतलब है छोड़कर, अछत का मतलब क्या होता है? छोड़कर। बरने पारा का मतलब है वर्णन करना, बरने पारा का मतलब क्या होता है? वर्णन करना। ये कह रहा है कि आपके अलावा आपके बारे में वर्णन कौन कर सकता है।
अपने मुंह तुम्हें अपनी करनी, अपने मुंह, लक्ष्मण जी कहते हैं परशुराम जी आप तो अपने मुंह से अपनी ही बड़ाई बार बार कर रहे हो। बार अनेकी बाती बहुवर्णी, ये क्या कह रहे हैं कि बार बार आप क्या कर रहे हो, बार बार आप तो अपने मुंह से अपनी ही बड़ाई कर रहे हो। नहीं संतेषु ते पुनि कछु कहियू, यहाँ पर लक्ष्मण जी क्या कह रहे हैं देखिए, इससे भी यदि आपको संतोष नहीं हुआ, नहीं संतोषु तो पुनि का मतलब दोबारा कछु कहियो, अगर इससे भी आपको संतोष नहीं हो रहा है तो फिर कुछ कह डालिए। जनी रिस रोकी दुस दुख सहु, आपका क्रोध, आप क्रोध रोककर ऐसे दुख सहन ना कीजिए, आप जो कुछ भी कहना चाहते हो मुझे आप कह सकते हो। वीर व्रती तुम धीर अछोबा, गारी देत ने पहुआ शोभा। देखिए यहाँ पे लक्ष्मण जी क्या कह रहे हैं, वीर व्रती का मतलब क्या होता है, वीर व्रती का मतलब होता है वीरता के मार्ग पर चलने वाला। क्या होता है वीर व्रती का मतलब होता है वीरता के मार्ग पर चलने वाला, वीरता के मार्ग पर चलने वाला। धीर अछोबा, अछोबा का मतलब होता है अक्रोधी, अछोबा का मतलब क्या होता है अक्रोधी। गारी देत न पाऊ शोभा, यहाँ पर देखिए क्या कह रहे हैं, यहाँ पर लक्ष्मण जी कह रहे हैं आप वीरता व्रत धारण करने वाले धैर्यवान और शोभित हैं। वीर व्रती तुम कि परशुराम जी आप तो वीरता को व्रत धारण करने वाले धैर्यवान धैर्यवान हैं। गाली देत न पाऊ शोभा, और आप गाली देते हुए शोभा नहीं पा रहे हैं। सूर समर करनी करही कहीं न जानवी आपू, विद्यमान रन पाई रिपु कायर कथी प्रतापू। देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि करनी, सूर समर करनी, करनी का मतलब होता है काम, करनी का मतलब क्या है, काम से है। कहीं ना जनावही, जनावही का मतलब होता है परिचित करवाना। क्या होता है जनावही का मतलब, परिचित कराता है या करवाना। विद्यमान, विद्यमान का मतलब होता है प्रकट, विद्यमान जो है प्रकट। और कतही का मतलब क्या होता है, कथई का मतलब कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है, शूरवीर तो युद्ध में शूरवीरता, सूर समर करनी करही, कि जो शूरवीर होते हैं वो तो युद्ध में शूरवीरता का कार्य करते हैं। करिए न जना वही आपू, अर्थात अपने मुंह से अपनी प्रशंसा कभी नहीं करते। कि परशुराम जी अगर आप शूरवीर हो तो जो शूरवीर होते हैं वो शूरवीरता का कार्य करते हैं, ना कि अपने मुंह से मियाँ मिट्ठू बनते हैं, अपनी बड़ाई करते हैं। विद्यमान रन पाई रिपु, रिपु का मतलब दुश्मन, कायर कथी प्रतापु, शत्रु को युद्ध में उपस्थित पाकर कायर ही व्यर्थ में अपने प्रताप अर्थात अपने यश की कीर्ति को डींग, की कीर्ति की डींग आका करते हैं कि परशुराम जी शत्रु को युद्ध में उपस्थित पाकर वो कायर व्यक्ति होते हैं जो अपने प्रताप या यश की जो डींगे मारा करते हैं। तो यह आपका चतुर्थ पद्यांश था जिसकी सप्रसंग व्याख्या मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ। कौशिक सनु मंद यहु बालकु कुल कुट कुटीलु काल बस निज कुल गाल को। यहाँ परशुराम जी ने विश्वामित्र, कौशिक को आया, विश्वामित्र से कहा कि विश्वामित्र जी यह बालक लक्ष्मण बड़ा कुबुद्धि और कुटिल है, ये कालवश में होकर अपने कुल का घातक बन रहा है।
भानुवंश राकेश कलंकु, यह सूर्यवंशी होते हुए भी राकेश यानी चंद्रमा, ये चंद्रमा के कलंक के समान है। निपट निरंकुश अबुधु अशंकु, यह सभी तरह से उदंड मूर्ख और निडर है। काल कवल को होई क्षण माही, अभी क्षण में ही क्या होगा, क्षण भर में ये काल का ग्रास हो जाएगा। कहो पुकारी खोरी मोहिनाई, मैं पुकार के कह देता हूँ, फिर मुझे कोई दोष मत देना। तुम्हें हटको जय चहत उबारा, कही प्रताप बल रोष तुम्हारा। तब लक्ष्मण ने कहा कि हे मुनि, तब देखिए क्या होता है, यदि तुम इसका रक्षा, यहाँ परशुराम जी कह रहे हैं यदि आप इसकी रक्षा करना चाहते हो तो इसको मेरे प्रताप बल और क्रोध के बारे में बता दो। लखन केहु मुनि सुजसु तुम्हारा, तब लक्ष्मण कहते हैं हे मुनि, आपका सुयस आपके अलावा और कौन वर्णन कर सकता है। तुम ही अछत को बरने पारा, आपने अपने मुख से ही अपनी करनी अनेक बार से हमें बार बार बता रहे हो। अपने मुंह तुम अपनी करनी बार अनेक की बात ही भरनी, तुम अपने मुंह से अनेक बार अपनी प्रशंसा कर रहे हो तो किसी और के बताने की ज़रूरत नहीं है। नहीं संते संतोष तू तो पुनि कछु कहियो, अगर आपको इतने से भी संतोष नहीं हो रहा है, जनी रिस रोकी दुशु दुख सही, तो आप दोबारा हमें कुछ कह सकते हो और अपने क्रोध को शांत कर सकते हो। वीर व्रती तुम धीर अशोभा, अपनी वीरता का व्रत धारण करने वाले धैर्यवान और अपनी प्रशंसा नहीं करते हैं। गारी देत न पाउन शोभा, और आप जैसे शूरवीर गारी देते, गाली देते हुए भी अच्छे नहीं लगते हैं। सूर समर करनी कर ही कहीं न जाने आपू, शूरवीर तो वही व्यक्ति होता है जो शूरवीरता का कार्य करता है और अपने मुंह से अपनी प्रशंसा नहीं करता है। विद्यमान रन पाई, रन यानी रण में, युद्ध में यानी युद्ध मैदान में, रिपु यानी कि दुश्मन, कायर कतियु प्रतापु, कि शत्रु को युद्ध में उपस्थित पाकर कायर ही व्यर्थ में अपने प्रताप की प्रशंसा करते हैं और डींगे हाँकते हैं। तो ये आपके सप्रश्न व्याख्या थी। नेक्स्ट पद के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.